आज मेरी तबीयत थोड़ी डाउन लग रही है क्योंकि मैंने एपिसोड देखी, तो हाईवे वाला जो अंडर कंस्ट्रक्शन वाला घर है वो एपिसोड देखी, उसके बाद से मेरी तबीयत थोड़ी अजीब सी हुई हुई है।
ओए होए होए होए। जी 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 जी। हम भी हम भी मैं नहीं सिर्फ पूरी टीम, समद भाई भी बैठे हुए हैं यहाँ पे, यकीन करें अभी तक उस स्थान से निकले नहीं हैं हम। वहाँ जो हुआ, जो वाक़यात हुए वो अलग बात, वो जगह इटसेल्फ जो है ना वो जा नहीं रही नज़रों के सामने से।
हम्म
यार जब मैंने पहली बार वो देखा ना, जब मुझे भेजा कि ये लें जी ये मामले हुए हैं यहाँ पर, हादसात जो हुए हैं, जब मैंने जगह देखी मैंने कहा ये तो ऐसा लग रहा है कि दरवाज़ा खोलते ही कब्र है कोई।
हम्म
अगर आप देखें तो कि दरवाज़ा खुला और सामने बहुत बड़ी सी कब्र है, इसमें तो लिटरली नुकसान महसूस हुआ कि जाना जो है ना वो नुकसान से खाली नहीं होगा।
बिल्कुल। हम्म
और अगर कोई रात में देखें, हर इंसान के पास टॉर्च नहीं होती, गांव देहात के या नई आबादी में लोग ऐसे ही चले जाते हैं रात को, दरवाज़ा खोलें और जाएं वो तो अंदर।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल गिर जाएंगे।
तो मैंने ये फ़ैसला किया, टीम से भी जब डिस्कस किया ना, टीम ने एक दूसरे को देखा कि यार ये तो अपना ख़ुद बता रही है जगह अपना आप, जो मैं कहता भी हूँ कि पुरसरार जगहें अपना आप ख़ुद बता रही होते हैं, कोई ना कोई एक ऐसी चीज़ आपको महसूस हो जाती है जो नॉर्मल नहीं लगती।
बिल्कुल।
जब मैंने जिक्र किया तो डिसाइड ये हुआ कि चलो चलते हैं, लेकिन ये जगह रात में पहुंचने वाली नहीं है डायरेक्ट।
हम्म
ऐसा नहीं है कि इंसान मुंह उठा के रात को चला जाए, दिन में पहुंचते हैं। यहाँ पे पहले चीज़ें देख लेते हैं, क्योंकि वाक़ये जो हमें सुनाए गए वो ये कि जो ठेकेदार साहब थे उनकी वहाँ पर मौत वाक़ हो चुकी।
हम्म अच्छा।
वो जो आपने उस दरख्त जो कुआं था, टैंक था, उसके आगे दरख्त के साथ जो आपने देखी थी सारी सीमेंट की चादरें गिरी हुई थी, वो उन्हीं के ऊपर गिरी थी आकर, जहाँ पर थी नहीं वो।
बिल्कुल। हम्म हाँ।
अब वो एक मुअम्मा था कि चादरें वहाँ पर हैं, गिर यहाँ पे रही हैं, ये हुआ क्या है। इसी चीज़ को देखने जी हम जब पहुँचे, बड़ी कोशिश की कि दिन में पहुँच सकें, खाना नहीं खाया, चाय नहीं पी कि नहीं यार दिन में जाना है यहाँ पर रात से पहले।
हम्म
अब वो घर तो अपनी जगह, उसके अतराफ में कोई एक घर आबाद नहीं, एक भी।
अच्छा।
प्लॉट्स हमने दिखाए भी हैं, खाली प्लॉट्स, और बहुत हुआ छोटी छोटी एक एक दो दो फुट की बाउंड्रीज लोगों ने खींची हुई हैं, और जो कुछ मकान बने हुए भी हैं वो आधे गिरे हुए हैं।
हम्म खाली है, बाउंड्री। हम्म
अब मैंने कहा यार ये है कहाँ? ये मुझे अक्सर कहते हैं कि ये लोग ऐसी जगह घर बना क्यों लेते हैं, क्यों बनाते हैं ऐसी जगहों पर?
सही बात। हम्म
तो मैं इनसे कहता हूँ कि यार हमारा एक तबका है, उनकी ये सोच होती है कि जी अपनी सेविंग्स कर लें, काइंड ऑफ बीसी डाल लें कि आप ना सस्ती जगह जहाँ मिल रही है वहाँ लेके रख लें, आहिस्ता आहिस्ता जो है ना फ़ायदा दे जाएगी वो।
हम्म हम्म डेवलप, हाँ।
लेकिन अंदाज़ा नहीं है उनको कि नई जगहों को आबाद करने में कुछ मसाइल का सामना होता है, आप ले के छोड़ नहीं सकते। अभी इत्तेफाक से मेरी बात हो रही थी कि परिंदे भी तो घोंसला बना लेते हैं ना खाली घरों में, उनको कौन कहता है कि घर खाली है आ जाओ।
बिल्कुल ऐसा ही है।
आपस की बात है कि मखलूक है परिंदे।
हम्म।
आप कुछ महीने घर खाली छोड़ के जाएं, वापस आएँ, कबूतर का घोंसला बना हुआ होगा, चिड़िया का होगा।
ऐसा ही है। ऐसा ही है।
उनको कौन कहता है कि जी इधर कोई नहीं है, इधर बना लो। वो एक मखलूक है। तो जिन्नात भी तो एक मखलूक है अल्लाह की।
बिल्कुल।
क्यों कहा गया है कि चालीस दिन तक आप रोशनी ज़रूर करें, चालीस दिन तक वीराना ना रखें, अंधेरा ना रखें, खामोशी ना रखें।
बिल्कुल।
मैं अपने घर की बात बताता हूँ। मेरे मालिक मकान है नीचे, लैंड ऑनर, वो कनाडा में होते हैं, कभी यूके में होते हैं बच्चों के पास अपने। उनकी मेड ना हर पंद्रह दिन बाद आती हैं, दस से पंद्रह दिन बाद आती हैं नीचे, सफाई करती हैं, रोशनी का देखती हैं और चली जाती हैं।
हम्म। अच्छा। हाँ, सही। हम्म।
मैं अपने घर की बात शेयर कर रहा हूँ आपसे।
सही।
अब लोगों ने क्या किया जी, बना लेके छोड़ दिया कि फ़ायदा मिलेगा।
हम्म।
मैंने आज शायद पहले भी आपको बताया, जितनी ये सारी सोसाइटीज़ बन रही हैं हमारे हाईवे पे, यहाँ के सिविल इंजीनियर्स ने, वहाँ पर जो समझ लें कि हेड्स थे, उन्होंने मुझे मैसेजेस किए हैं, ईमेल्स किए हैं कि इस कंस्ट्रक्शन में हमें क्या क्या सामने आया।
बिल्कुल। हम्म। अच्छा।
मदरसा है बड़ा मशहूर, उनके जो बड़े हैं उनकी खिदमात हासिल की गई हैं अंदर ले जाके उनको कि जी ये दरख्त हमें काटना नहीं, काटा नहीं जा रहा, ये टीला हमसे तोड़ा नहीं जा रहा, यहाँ सारी मशीन्स ख़राब हो रही हैं, यहाँ पर हादसे हो रहे हैं मज़दूरों के साथ।
हम्म।
मेरे पास हैं मैसेजेस, ईमेल्स। तो नई नई जगहों को जो है ना आबाद करने में ऐसे मसाइल आते हैं। अब आपने क्या किया, वो लेके छोड़ दिया, फिर लेके छोड़ दिया और अनजान बन गए आप कि नहीं जी हमारे अलावा तो कोई है ही नहीं, हमें नज़र नहीं आ रहा तो कोई है ही नहीं। और भाई हम ये सांस ले रहे हैं, ऑक्सीजन नज़र आ रही है, ये हमारे फ़ोन जो हैं four G five G network से चल रहे हैं, नेटवर्क नज़र आ रहा है, वाईफाई नज़र आ रहा है आपको? नहीं नज़र आ रहा ना, तो क्या नहीं है क्या?
हम्म। बिल्कुल है।
तो है ना, जब वो है तो ये भी है।
बिल्कुल।
फिर कहने को आप पढ़ लिया है जी और फिर कहते हैं कि जी नहीं है।